हेलो एवरीवन, मैं vishwajeet singh आप सभी का The E Nub पर स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज की इस वीडियो के अंदर में हम MA History MHI-101 का UNIT 6 पढ़ने वाले हैं, जिसके अंदर में हम बात करेंगे रोमन साम्राज्य के बारे में। रोमन साम्राज्य का ये पार्ट 1 होने वाला है, पार्ट 2 को हम नेक्स्ट वीडियो के अंदर में कवर करने वाले हैं। इस वीडियो का जो मेन हमारा थीम होने वाला है कि रोमन साम्राज्य किस प्रकार से विकसित हुआ, रोमन साम्राज्य का आरंभिक काल में विकास का या विस्तार की नीति किस प्रकार की थी, विस्तार कितने चरणों में हुआ, यही हमारा मेन क्वेश्चन भी एग्जाम में बनकर आता है। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं और डिटेल में समझते हैं। इस साम्राज्य का विस्तार पूरे दक्षिणी यूरोप के अलावा उत्तरी अफ्रीका और अनातोलिया के क्षेत्रों में देखा जाता है। फारसी साम्राज्य इसका प्रतिद्वंदी था, जो फुरात नदी के पूर्व में स्थित था। रोमन साम्राज्य अलग-अलग स्थानों पर लातीनी और यूनानी भाषाएं बोली जाती थी। सन 130 में ईसाई धर्म को राजधर्म घोषित कर दिया गया था। रोमन साम्राज्य 500 ईसा पूर्व से लेकर 1 ईस्वी तक चलता रहा। 500 ईसा में गणतंत्र की स्थापना हुई रोम के अंदर में। रोमन साम्राज्य का जो केंद्र था वो इटली को माना जाता था। इटली में प्रमुख केंद्र के तौर पे रोमन साम्राज्य का उभर कर निकलता है। रोम के आरंभिक चरणों में अगर आप देखोगे तो लैटिन और एक्स्ट्रन जो लोग थे उनका बहुत बहुत महत्वपूर्ण योगदान देखा जाता है उनके साम्राज्य के अंदर में, उनके साम्राज्य विस्तार के अंदर में और विकास के अंदर में इन लोगों का योगदान महत्वपूर्ण माना जाता है। रोम इटली के मध्य भाग के टाइबर नदी के तट पर बसा हुआ था। जो रोम कहाँ बसा हुआ था तो टाइबर नदी था उसके मध्य भाग के, ये जो, जो मध्य भाग था वहां पे बसा हुआ था, इटली के मध्य भाग में। ठीक है, तो ये भी आपको याद रखना है। रोम शहर की जो स्थापना थी 753 ईसा पूर्व में हुई थी। रोम शहर की स्थापना कब हुई तो 753 ईसा पूर्व के अंदर में रोम शहर की स्थापना हुई। रोम में 510 ईसा पूर्व में राजतंत्र, राजतंत्र को समाप्त करके गणतंत्र की स्थापना हुई। गणतंत्र मतलब क्या, एक तरह से लोकतंत्र, जो अभी डेमोक्रेसी है ना, लोकतंत्र की हम बात करते हैं। राजतंत्र क्या होता है, जहां पर एक राजा होता है और उसके अंदर में सारी चीजें चलती हैं और एक मान, मतलब एक तरह से उसके बाद उसका बेटा, उसके बाद उसका बेटा, वांशिक आधार पर पूरा वो चीजें चलती हैं। पर यहाँ पे गणतंत्र में क्या होता है कि सारा अधिकार किसके पास होता है, लोगों के पास होता है, जनता के पास होता है। गण मतलब होता है, गण मतलब लोग, तंत्र मतलब व्यवस्था, लोगों की व्यवस्था। लोकतंत्र मतलब क्या, लोग, लोग मतलब तो आम जनता, लोग, तंत्र मतलब व्यवस्था, लोगों की व्यवस्था, जहां पे सारी व्यवस्था, सारा जो करना धरना है लोगों के हाथ में है। भैया 2024 में कौन प्रधानमंत्री बनेगा, कौन चुनेगा, हम चुनेंगे। तो किसके अंदर में व्यवस्था है, हमारे अंदर में व्यवस्था है। तो ये लोकतंत्र यहाँ पे कहते हैं। सोचने वाली बात है कि 510 ईसा पूर्व में वहां पे लोकतंत्र की स्थापना हुई। हमारे भारत के अंदर में लोकतंत्र की स्थापना कब हुई तो 1947। हम इसको सही आंसर के तौर पे लेके चल सकते हैं, क्योंकि हमारा देश 1947 को ही आजाद हुआ था, जिसके बेसिस पे आगे जब संविधान बना तो हमें अधिकार मिले और उसी के बेसिस पे हम कह सकते हैं कि लोकतंत्र की स्थापना हुई। ठीक है, दुनिया का सबसे बड़ा लोकतंत्र के तौर पे हम चलते हैं।
ठीक है, इस तिथि के बाद रोम में कुलीन तंत्रीय शासन की स्थापना हुई। कुलीन तंत्रीय शासन होता क्या है? जो कुलीन लोगों का जिसपे अधिपत हो, जो कुलीन लोग है ना, बड़े लोग हैं, उनका अधिपत हो। जैसे देखो कुलीन तंत्र मतलब क्या होता है, कुलीन लोग ऐसे लोग, एलिट क्लास जिसे हम बोलते हैं, जो बड़े लोग, उच्च पद वाले जो लोग थे, उनका पूरा अधिपत हो गया उन चीजों व्यवस्था पे कि किस तरह से मैनेज करना है, क्या चीजें करना है, तो उस पर अधिपत देखा गया। शासन पर रोम के धनी लैटिन अभिजातीय वर्ग का कब्जा हुआ। ठीक है, यही लोग कुलीन वर्ग के तौर पे जाने गए। जो धनी लोग थे, लैटिन जो अभिजात वर्ग थे, तो उन्हीं को हम यहाँ पे कुलीन तंत्र व्यवस्था के अंदर में रख के चलते हैं। काउंसुल, काउंसुल उन लोग, दो लोगों को कहा जाता था जो सरकार के मुखिया हुआ करते थे, जो सरकार के मुखिया होते थे, जो सरकार को प्रेजेंट करते थे, उनको काउंसुल के तौर पे जाना जाता था। ठीक है, इनका चुनाव प्रतिवर्ष होता था। रोमन साम्राज्य 500 वर्षों तक कायम रहा। रोमन साम्राज्य का अगर स्टेटस देखोगे तो ऑलमोस्ट 500 वर्षों तक वो खड़ा रहा और अपने साम्राज्य का विस्तार किया, विकास किया और एक अलग बनकर उभरता है। आगे हम मैप भी देखेंगे कि किस तरह से रोमन साम्राज्य का विस्तार हुआ। साम्राज्य, जो ये साम्राज्य है बहुत ज्यादा शक्तिशाली साम्राज्य के तौर पे माना गया। ठीक है, रोमन साम्राज्य आरंभिक चरणों में रोमन साम्राज्य का विस्तार किस प्रकार से हुआ, यही एक क्वेश्चन बनकर आता है आपके एग्जाम के अंदर में। पीछे कई सालों से मैंने देखा है क्वेश्चन रिपीट होते हुए, जहां पे क्वेश्चन बनकर आता है कि आरंभिक चरणों में रोमन साम्राज्य का विस्तार। तो ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, इसको आपको सही से थोड़ा पढ़ना है और डिटेल में करना है। यहाँ पे मैंने सारे नोट्स जो बना रखे हैं, एक एक पॉइंट मैंने उठा रखा है सही तरीके से, आपके बुक के ही सारे पॉइंट्स है, तो आपको इजी होगा मैच करने में। अगर आप सोचोगे कि मैं अपने बुक से भी पढ़ूं और यहाँ से भी पढ़ूं, तो दोनों जगह से आप इजीली कनेक्ट कर सकते हो, क्योंकि सारे पॉइंट्स आपके बुक के ही हैं। दूसरी चीज़ क्या है, अगर आपको ये नोट्स चाहिए तो हमारा जो The E Nub का ब्लॉग पोस्ट है, ठीक है, गूगल ब्लॉग पोस्ट, तो आप वहाँ पे से डायरेक्टली जाकर ये नोट्स ले सकते हो। उसका जो लिंक है आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। वहाँ पे सभी जो भी आपका UNIT 4, 5, 6, अभी तक मैंने 2 यूनिट पढ़वाया हूँ, ये तीसरा यूनिट है, तो यहाँ पे तीसरा यूनिट का भी मैं डाल दूंगा, वहाँ से आप इसको डायरेक्टली ले सकते हो। आगे मैं बात करूँ, इसके विस्तार के दो चरणों में बांटा गया। अगर पूछा जाए भी, कभी भी क्वेश्चन बनकर आता है कि आरंभिक चरणों में रोमन साम्राज्य का विस्तार, जो स्टार्टिंग का टाइम पीरियड था, आरंभिक टाइम पीरियड था, उसमें रोमन साम्राज्य का विस्तार किस प्रकार से हुआ, तो रोमन साम्राज्य के विस्तार को दो चरणों में बांटकर हम स्टडी करते हैं। पहला चरण आता है कि 500 से, से लेकर 280 ईसा पूर्व तक चला। पहला चरण 500 से लेकर 280 पूर्व ईसा पूर्व तक, जबकि दूसरा चरण देखोगे आप तो 280 से लेकर द्वितीय ईसा पूर्व तक चला। यहाँ पे ऊपर आपको एक चीज आपको याद रखना होगा, जो मैंने यहाँ पे डेट बताया था यहाँ पे, कि रोमन साम्राज्य, ये वाला, ये वाला नहीं, रोमन साम्राज्य 500 ईसा पूर्व से लेकर 1 ईस्वी तक चला, मतलब 500 से लेकर 1 ईस्वी तक, ठीक है, 500 से लेकर 1 ईस्वी तक पूरा ये टाइम पीरियड खड़ा रहा। और नीचे में हम बात कर रहे हैं ऑलमोस्ट वही सेम टाइम पीरियड रिपीट कर रहे हैं, 500 से लेकर द्वितीय शताब्दी तक, मतलब 500 से लेकर दूसरी शताब्दी तक का ये टाइम पीरियड हमने यहाँ पे कवर किया, ठीक है। तो पहला चरण के अंदर में क्या जाता है कि 500 से लेकर 280 ईसा पूर्व तक का पहला चरण था रोमन साम्राज्य के विस्तार का, और दूसरे चरण में 280 से लेकर दूसरी शताब्दी तक का दूसरा चरण था जहां पर रोमन साम्राज्य का विस्तार किया गया। चलिए पहले हम अपने पहले चरण को कवर करते हैं, फिर दूसरे चरण को भी यहाँ पे देखेंगे। रोमन साम्राज्य ने अपने प्रसार में प्रथम चरण में पूरे इतावली, इतावली कहाँ पे है इसका मैंने आपको UNIT 4 और फिफ्थ में बहुत अच्छे तरीके से बताया था। तो पूरे इतावली प्रायद्वीप, प्रायद्वीप होता क्या है, प्रायद्वीप वर्ड को भी थोड़ा समझने की जरूरत है। जैसे हम कभी बात करें प्रायद्वीपीय भारत, तो जो भी इस तरह का जो एंगल होता है ना भारत का, जैसे ये वाला क्षेत्र है, वी वाला, नीचे वाला दक्षिणी भारत जो क्षेत्र बनता है जहां पे दोनों ओर समुद्र है, ठीक है, और इस तरीके से लैंड वाला जो बनता है ना, तो इसको हम प्रायद्वीपीय भारत के अंदर में रखते हैं, ठीक है, जो दो और समुद्र से घिरा होता है उसको प्रायद्वीपीय क्षेत्र के तौर पर। तो इतावली के प्रायद्वीपीय जो क्षेत्र था, मतलब जो इस तरह का जो क्षेत्र होगा उसे अपने कब्जे में लेने का प्रयास किया गया रोमन साम्राज्य के द्वारा में प्रथम चरण के अंदर में। प्रथम चरण का टाइम पीरियड 500 से लेकर 280 का, ठीक है। उसका यह प्रयास दो शताब्दी तक चलता रहा और रोमन साम्राज्य ने इसकी शुरुआत मध्य इटली पर अपना अधिकार कायम करके की। इसकी शुरुआत कैसे करी भैया? सबसे पहले उसने क्या किया, इटली के मध्य भाग पर कब्जा किया और दो शताब्दी तक ये ट्राई करता रहा कि वो इतावली के प्रायद्वीपीय क्षेत्र पर अपना कब्जा कर सके। इस प्रकार रोमन साम्राज्य की जो रणनीति थी उसके तहत उसने लैटिन भाषी से गठजोड़ किया। यहाँ पे अगर रोमन साम्राज्य या फिर जो भी आप देखोगे पीछे आपने जितने भी साम्राज्य के बारे में पढ़ा वहां पे और इनमें डिफरेंस क्या है, इन्होंने देखा कि ये जो भाषाई आधार पर गठजोड़ करना शुरू किया कि भैया ये भी लैटिन बोलते हम भी लैटिन बोलते, तो चलो इनसे जोड़ गठबंधन करो, ठीक है, या फिर इनको अपने में मिला लो, इनको अपनी भाषा बोलने में मजबूर करो। ये तो इस तरह बेसिस पे यहाँ पे गठबंधन किया जाने लगा। तो यहाँ पे देखोगे कि रोमन साम्राज्य की जो राजनीतिक के तहत, एक राजनीतिक प्रक्रिया के तहत में उन्होंने क्या किया, लैटिन भाषी जो लोग थे उनके साथ में गठजोड़ किया। इसने रोम के गैर लैटिन राज्यों पर आक्रमण करने के लिए संसाधन प्राप्त हो गए। मतलब क्या, सपोज करो एक एग्जाम्पल हम लेके चलते हैं, ठीक है, हम ऐसा इन फ्यूचर हो सकता है, फॉर एग्जांपल यहाँ पे कोई हर्ट ना हो, यहाँ पे एग्जांपल के लिए लेके चलते हैं। कल होकर मान लो पाकिस्तान, ठीक है, पाकिस्तान कहता है कि भैया मैं चीन पे हमला करूंगा, ठीक है, पाकिस्तान एग्जाम्पल में कुछ और देने वाला था बट मैं यहाँ पे सोचा कि गलती चीज अपने मुंह से निकालना ही क्यों, क्या पता सच हो जाए बात, फिर बेकार है चीजें ना। तो पाकिस्तान मान लो कल होकर बोलता है कि मैं चीन पर हमला करूंगा, कहाँ करेगा भैया, चीन पर हमला करेगा। तो चीन पे हमला करेगा तो वो चीन पे हमला कैसे कर सकता है, क्या टॉपिक लेके चलेगा कि भैया जो उर्ग, उरुग मुस्लिम है उस पर चीन क्या कर रहा है, अत्याचार कर रहा है। उर्गी मुस्लिम जो है उस पर चीन क्या कर रहा है, अत्याचार कर रहा है, वो भी मुस्लिम, ठीक है, और पाकिस्तान के अंदर में भी पूरी मुस्लिम है, तो वो दोनों को लेकर के भैया आप मेरा साथ दो चीन के अंदर में लड़ने के लिए, ठीक है, फिर मैं आपका अधिकार दिला दूंगा। मतलब इस तरीके से कि भैया वो तो उस देश के अंदर में, आप मुझे साथ दो क्योंकि हम दोनों तो एक ही कास्ट के हैं, एक ही उसके तरह से है। और ये पाकिस्तान के साथ अक्सर होता है, ठीक है, जब भी कोई टॉपिक उठाना होता है ना तो वो यही कहता है कि आप इस टॉपिक पे साथ दो, देखो भारत मेरे साथ ऐसा कर रहा है, आप भी मुस्लिम मैं भी मुस्लिम, आप मेरा साथ नहीं दोगे तो कौन देगा, इस तरीके करके वो बात करता है। तो सेम चीज यहाँ पे रोम ने भी किया। रोम ने क्या किया कि जब ये जो गैर लैटिन राज्य थे, जितने भी लैटिन जो भाषा नहीं बोलते थे, ठीक है, गैर लैटिन राज्य क्या, जहाँ पे लैटिन लोग नहीं थे, जो लैटिन भाषा नहीं उपयोग करते थे, तो उन पे आक्रमण करने से पहले क्या किया उसने, लैटिन भाषियों के साथ में गठजोड़ किया। उन लोगों को बोला गया कि आप लैटिन बोलते हो, मैं भी लैटिन बोलता हूँ, तो हम दोनों तो सेम ही है, तो जो दूसरे वाले उन पे हमला करो, उनको हटाओ यहाँ से। तो इस तरह करके उन्होंने वहां के साधन प्राप्त किए, संसाधन प्राप्त किए। अब देखो नॉर्मली जो उस टाइम पीरियड की जिस हम बात कर रहे हैं ना, तो वहां से एक मेंटेलिटी ये थी कि जिसकी अगर आपके क्षेत्र में कोई चीज़ नहीं है तो आप दूसरे क्षेत्र पे अधिकार कर लो, उसका क्षेत्र अपना क्षेत्र मान के चलो, ठीक है। ये सिंपल सा लॉजिक रहता था। जैसे आप देखोगे इराक, ईरान, ठीक है, अमेरिका ने वहां पे कई सालों तक युद्ध लड़ा, अफगानिस्तान, तो यहाँ पे ऐसा नहीं था कि वहां पे जाकर लोगों की भलाई के लिए युद्ध लड़ रहे थे, लोगों का एकदम ऐसा बना दिया कि एम्स और बड़े बड़े हॉस्पिटल खोल दिए, ठीक है, बड़े बड़े एजुकेशनल इंस्टीट्यूट खोल दिए, ऐसा कुछ नहीं था भाई। वहां पे मेन क्या था, संसाधन, जो वहां पे जो, जो नेचुरल रिसोर्सेज है ना, उसके लिए वो युद्ध लड़े गए थे, ठीक है, उसको प्राप्त करने के लिए युद्ध लड़े गए थे, ठीक है। तो रोम भी यहाँ पे उसी स्ट्रेटेजी के साथ में यहाँ पे वर्क करता है, जहाँ पे लैटिन भाषियों को अपने साथ में मिलाता है और संसाधन वहां के प्राप्त करता है गैर लैटिन भाषियों को आक्रमण करके। लगभग दस वर्ष के लंबे संघर्ष के बाद वेई पर अधिकार कर लिया गया। वेई क्या है, एक इटली का क्षेत्र है, ठीक है, तो वेई पर अधिकार कर लिया गया, जो रोम की एक महत्वपूर्ण विजय मानी गई। वेई रोम से सटा हुआ एक एक्स्ट्रा शहर था, जो रोम का पुराना दुश्मन भी माना जाता है। इस विजय के बाद रोम को बहुत फायदा हुआ। अब रोम वेई की भूमि पे, भूमि और संसाधनों पर अपना अधिकार करने के लिए इसका इस्तेमाल करने लगा और अपना विस्तार कर विस्तार करने पे जोर दिया। रोम ने क्या किया कि जो वही के ऊपर में अधिकार किया, वही के ऊपर अधिकार करने के बाद उसका जो भूमि थी और उसके जो संसाधन थे अपने प्रसार के लिए, मतलब अपनी सीमा के विस्तार के लिए उसका उपयोग किया कि किस तरीके से हम अपने क्षेत्र का विस्तार कर सकते हैं। इस प्रथम चरण में मध्य इटली के अधिकांश हिस्सों में पर कब्जा कर लिया गया। जो मध्य इटली था, इटली का जो हिस्सा देखोगे ये वाला, इस पे यहाँ पे कब्जा कर लिया गया इस चरण के अंदर में। रोम का मध्य इटली पर कब्जा दो सौ पंचानवे में, पंचानवे ईसा पूर्व में हो गया, टू नाइन फाइव में यहाँ पे इटली के मध्य इटली पे भाग पे कब्जा हो चुका था। इसके बाद अपना विस्तार दक्षिणी इटली की ओर करना चाहा, मतलब एक तरफ तो मध्य इटली पे कर लिया, पर दक्षिणी इटली की ओर यहाँ पे आगे की ओर बढ़ता है। और इस क्षेत्र को कुछ यूनानी बस्तियां भी थी इस क्षेत्र के, जब ये इस तरह से विस्तार करा था तो यूनानी बस्तियां भी बीच में आई, उनसे भी इनका संघर्ष हुआ और एक घमासान युद्ध के बाद में यूनानी रोमन साम्राज्य के ऊपर में अधिकार आ गए और जो यूनानी रोमन साम्राज्य जो थे उनके ऊपर में इनका अधिकार आ गया और इसी के साथ में रोमन साम्राज्य का विस्तार का प्रथम चरण पूरा हो जाता है। अब देखो इसके अंदर में बहुत सारे युद्ध लड़े गए, ऐसा नहीं था कि डायरेक्ट गए उनको बोले कि भैया देखो आप भी लैटिन मैं भी लैटिन, हम दोनों मिल जाते हैं, ठीक है, चलो वहीं पे हम हमला करते हो जीत जाते हैं, ऐसा कुछ नहीं। इसके बीच में जो पूरी प्रक्रिया है ना, इसके बीच में कई सारे युद्ध लड़े गए, ठीक है, बहुत ज्यादा जान मान की हानि हुई, नुकसान हुआ, उसके बाद जाकर ये रिजल्ट देखने के लिए मिलता है।
मेनली रोमन साम्राज्य की जो नीति थी कि वो अपने क्षेत्र का विस्तार करना चाहते थे, ठीक है, अपने क्षेत्र का पूरी तरह से फैलाव करना चाहते थे। जहां पे संसाधन है, जहां पे भरपूर मात्रा में नेचुरल रिसोर्स उपलब्ध है, रिसोर्स उपलब्ध है, उस पर अपना अधिकार कायम करना चाहते थे और उन रिसोर्स के बेसिस पे वो अपना विस्तार करना चाहते थे। तो वही पे मेन रीजन क्या था कि उसकी भूमि पे कब्जा करना। एक तो पुराना दुश्मन भी था भैया, चलो उसी बहाने दुश्मन भी निपटा, उस वहां के संसाधन भी मिले, वहां की भूमि भी मिली, उसका इस्तेमाल हम किसके लिए कर सकते हैं, अपने विस्तार के लिए कर सकते हैं। तो यहाँ पे ये रीजन था, ठीक है। तो ये देख सकते हो रोम का पूरा ये नक्शा है कि किस तरीके से रोमन एम्पायर बढ़ रहा था, किस प्रकार से उसका फैलाव हुआ, ठीक है, इटली के कौन कौन से भागों पे कब्जा किया गया। तो ये रोम का पूरा मैप आपके सामने है, ठीक है। आगे मैं बात करूं सेकंड चरण का, क्योंकि सेकंड चरण इंपॉर्टेंट है। फर्स्ट चरण तुम्हारा कंप्लीट हो गया कि किस तरह से वही और इटली के मध्य भाग पे कब्जा किया गया, यूनानी बस्तियों को किस तरह से अपने अंडर में लिया गया, ये आ जाता है। सेकंड चरण के अंदर में क्या हम बात करेंगे कि सेकंड चरण के अंदर में रोमवासी जो थे, रोम के रहने वाले जो लोग थे, अपने प्रसार भूमध्य सागरीय क्षेत्र पर करना चाहते थे। जो भूमध्य सागर का जो क्षेत्र था, जहां पे भूमध्य सागरीय क्षेत्र, उसके उधर बढ़ते हैं धीरे धीरे, वहां पे करना चाहते थे। इस क्षेत्र पर कार्थेजिनियाई जो लोग थे उनका अधिकार था और दोनों के बीच में लड़ाई छिड़ गई। कार्थेज जो, जो थे फोनीसियाई व्यापारी बस्तियां थी। कार्थेज एक फोनीसियाई व्यापारिक बस्ती थी, मतलब कार्थेज एक क्या था, एक व्यापारियों की बस्ती थी जिसको हम फोनीसियाई बोलते हैं, ठीक है। नौवीं शताब्दी के अंदर में ये स्थापित हुई थी। जो फोनीसियाई बस्तियां थी वो नौवीं शताब्दी में स्थापित हुई थी, कहां पर, कार्थेज के अंदर में, ठीक है। पश्चिमी भूमध्य सागर के अधिकांश हिस्से इसके अंदर में शामिल थे। कार्थेज के अंदर में पश्चिमी जो भूमध्य सागर का जो हिस्सा था वो शामिल था। इसमें सिसिली और स्पेन के महत्वपूर्ण क्षेत्र भी शामिल थे। दक्षिणी इटली में अपने स्थित मजबूत करने के लिए, स्थिति को मजबूत करने के लिए रोम ने सिसिली पर कब्जा करना चाहा। अब देखो दक्षिणी इटली, जैसे कि मध्य इटली पे तो कब्जा कर लिया था, उसके बाद वो क्या किया था, दक्षिणी इटली की ओर बढ़ना बढ़ा। तो दक्षिणी इटली के अंदर में अपनी स्थिति को, अपने पोजीशन को स्ट्रॉन्ग करने के लिए उसने क्या किया, सिसिली पर कब्जा करना चाहा, जो कार्थेजिनियाई का साम्राज्य से उसका संघर्ष हुआ और ये लड़ाई लंबी चली, ठीक है। अब सिसिली पे जब आक्रमण करने गए तो भैया कार्थेजिनियाई जो साम्राज्य था उससे संघर्ष हुआ और वहां पे फिर ये लड़ते हैं और आगे बढ़ते हैं, ठीक है। कार्थेज को इन्होंने हरा दिया था और पश्चिमी भूमध्य सागर के क्षेत्र में प्रवेश कर चुके थे। यहाँ पे प्रवेश अंदर मतलब भूमध्य सागर के क्षेत्र पर भी इनका अधिकार हो गया था, क्योंकि जो कार्थेज का जो अधिकांश जो भूम अधिकांश जो भूमध्य सागरीय क्षेत्र था वो कार्थेज के अंदर में ही आता था, जिसके कारण से इन्होंने कार्थेज को टारगेट किया और कार्थेज को हराने के बाद यहाँ पे वो भूमध्य सागर क्षेत्र में जो पश्चिमी जो क्षेत्र था भूमध्य सागर का, वहां पे वो चले जाते हैं। रोम ने कार्थेज के बीच, रोम और कार्थेज के बीच में अगर आप देखोगे तो कई सारी लड़ाइयां होती हैं जिसमें एक शताब्दी तक चलती हुई ये दिखाया जाता है। और सबसे मेन लड़ाई जिसको प्यूनिक युद्ध के नाम से जाना जाता है। अगर कभी पूछा जाए कि प्यूनिक युद्ध है क्या, प्यूनिक, तो प्यूनिक युद्ध मतलब क्या, रोम और कार्थेज के बीच में होने वाली लड़ाई को हम प्यूनिक युद्ध के नाम से जानते हैं। प्यूनिक क्यों कहा जाता है भैया, तो एक स्थल था जहां पे ये लड़ाई लड़ी गई तो उसको प्यूनिक कहा जाता है उसके कारण से।
और ये तीन चरणों के अंदर में तीन बार हुआ, तो इसको प्यूनिक युद्ध कहा जाता है। तीन युद्ध हुए टोटल। पहला युद्ध अगर देखोगे तो दो सौ चौंसठ से लेकर दो सौ इकतालीस ईसा पूर्व के अंदर में पहला युद्ध हुआ। दूसरा युद्ध हुआ दो सौ अठारह से लेकर दो सौ एक ईसा पूर्व के अंदर में, और तीसरा युद्ध यहाँ पे जो अंतिम युद्ध था एक सौ उनचास से लेकर एक सौ छियालीस ईसा पूर्व के अंदर में तीसरा युद्ध हुआ। तो इस तरीके करके दो तीन युद्ध हो जाते हैं टोटल। अब देखोगे इस युद्ध के अंदर में दो सौ चौंसठ से लेकर दो सौ इकतालीस तक, अगर मान लो यहाँ पे दो सौ साठ मान ले, इसको दो सौ चालीस मान ले, तो ऑलमोस्ट बीस साल तक पहला युद्ध चला, ठीक है। वहीं पर अगर देखोगे कि यहाँ पे दो सौ अठारह है और दो सौ एक है, ऑलमोस्ट सत्रह साल तक दूसरा युद्ध चला, ठीक है। उसी तरह से ये वाला तो छोटा सा ही रहा, दो साल तीन साल का, पर इस तरीके से आप देख सकते हो कि कितने लंबे लंबे युद्ध लड़े गए होंगे रोम और कार्थेज के बीच में, ठीक है। अभी जैसे रसिया और यूक्रेन का हो रहा है, तो जैसे जैसे टाइम बीत रहा है कि छह महीने हो गए, साल भर हो गए, दो साल हो गए, तो लोग परेशान है कि यार दो साल हो गए अभी तक युद्ध खत्म नहीं हुआ। यहाँ पे अगर देखेंगे कि तेईस साल अठारह साल युद्ध लड़ रहे हैं, तो फिर वो क्या सोचेंगे। तीसरा जो युद्ध समाप्त होते ही क्या होता है, कार्थेज के ऊपर में तीसरा युद्ध समाप्त होते ही कार्थेज की जो पूरी साम्राज्य नष्ट हो गया था, ठीक है। जब तीसरा युद्ध खत्म हुआ तो उसके बाद तक पूरा साम्राज्य खत्म और इसके इलाके पर रोम का पूरी तरह से कब्जा हो गया। इस दौरान में रोम के हाथ कुछ महत्वपूर्ण क्षेत्र लगे, जिसमें सिसिली, स्पेन और अफ्रीका भी शामिल थे। सिसिली एक महत्वपूर्ण क्षेत्र था, रो स्पेन एक महत्वपूर्ण क्षेत्र था, ठीक है। उसके साथ साथ में अफ्रीका भी इनके अंडर में आ गया, ठीक है। रोम ने क्या किया, मकदूनियाई और यूनानी राज्यों को अपने अधिकार में ले लिया, मकदूनियाई और यूनानी राज्यों को भी अपने अधिकार में लिया और एक सौ सैंतालीस ईसा पूर्व में मकदूनियाई को रोमन साम्राज्य में मिला लिया, पूरी तरह से रोमन साम्राज्य में उसको इंक्लूड किया। यूनानी राज्यों पर भी अप्रत्यक्ष रूप से रोमन साम्राज्य का अधिकार हो गया, ठीक है, क्योंकि ये यूनान की ओर भी धीरे धीरे बढ़ने लगा। और जैसे कि दो इनडायरेक्टली कार्थेज का या फिर सिसिली का, स्पेन का, अफ्रीका का जो कब्जा था, ठीक है, मकदूनिया का कब्जा था, वो इनके हाथ में मिलता चला गया। रोमन मिस्र के संबंध में रोमन साम्राज्य की यह नीति रही कि मिस्र पर वह टे, टेल, टेलीमंदी राजवंश का शासन था, ठीक है, यहाँ पे टेली मेदी राजवंश का शासन था मिस्र पर। मतलब जब वो रोमन साम्राज्य की नीति रही कि वो जो टेलीमंद शासन का टेली मेद मिद टेलीमिद का टो, टोलीमिद का जो शासन था, रोमन साम्राज्य इसका संरक्षण ले लिया गया था, ठीक है। मतलब जैसे देखो ये जब ना रोम जो था यूनान के ऊपर में जब अप्रत्यक्ष रूप से अधिकार हो गया, तो मिस्र के संबंध में रोमन साम्राज्य की नीति बनाकर चला कि उस समय टोलीमेद टोली में टोलीमेद करके जो शासक था उसका शासन था किसका, मिस्र के ऊपर में शासन था। और रोमन साम्राज्य ने इसके संरक्षण ले लिया था कि भैया चलो हम दोनों साथ में मिलकर आगे बढ़ेंगे, जिसका अर्थ यह हुआ था कि मिस्र अपनी विदेशी नीति का संचालन स्वयं नहीं कर सकता था, ठीक है, उसको अपना संरक्षण दिया था। सॉरी यहाँ पे मैंने गलत बोला।
जब रोम का यूनानी साम्राज्यों पे, यूनानी क्षेत्रों पे अधिकार हो गया था तो मिस्र की ओर बढ़ता है। मिस्र की ओर जब बढ़ता है तो उसने ये नीति बनाई, मिस्र के साथ में ये नीति बनाकर चलता है कि भैया आपके यहाँ पे किसका शासन है, तो टोलीमेदी का शासन है, राजवंशों का शासन है और हम आपको संरक्षण देते हैं। रोम साम्राज्य ने इसे संरक्षण में ले लिया, मतलब किसको संरक्षण में लिया, टेली टोलीमेदी राजवंशों को संरक्षण में लिया, मिस्र को संरक्षण में लिया। और इसका अर्थ ये हुआ था कि जो भी इसकी विदेश नीति होगी, किससे दोस्ती करना है, किससे नहीं करना है, कहाँ जाना है, कहाँ नहीं जाना, उसके ऊपर में इन्होंने अपना अधिकार कर लिया और अपने हिसाब से इसको रेगुलेट किया। मतलब जो विदेश नीति था उसका संचालन किसने किया, रोम ने किया। पश्चिमी अनातोलिया भी रोम साम्राज्य का अधिकार हो गया, इसे एशिया का प्रांत भी बना दिया गया, एशिया का प्रांत बनाकर उसको आगे बढ़ाया गया। इस प्रकार हम देखते हैं कि दूसरी शताब्दी तक रोम साम्राज्य का अधिकार संपूर्ण भूमध्य सागर क्षेत्र या प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष रूप से हो चुका था। ठीक है, इसके बाद दो शताब्दियों तक रोम साम्राज्य विस्तार होता रहा, परंतु उसमें कोई खास परिवर्तन देखने के लिए नहीं मिलता है। भूमध्य सागर के इस क्षेत्र का केंद्र बिंदु बना रहा। इस प्रकार हम देखते हैं कि रोमन साम्राज्य का आरंभिक विस्तार मध्य इटली, दक्षिणी इटली, भूमध्य सागर का क्षेत्र हो गया था, जो रो, जो कि रोम साम्राज्य का विस्तार सबसे बड़ा चरण, इसमें रोम साम्राज्य अपने विशाल स्वरूप को धारण करने में कायम रहा, जबकि वही क्षेत्र का संसाधन और भूमि में विस्तार में लगा सकता था। देखो यहाँ पे मेनली आप अगर इसको पूरा स्टडी करते हो तो यहाँ पे ये समझ में आएगा आपको कि रोमन साम्राज्य का पहले चरण के अंदर में इसने फोकस ये किया कि पहले भैया हमें तो धन चाहिए, तो वही पे उन्होंने अधिकार किया, जो भूमि और उनके संसाधन थे उसका उपयोग आगे के लिए किया। सेकंड चरण में जाता है तो सबसे बड़ा वहां पे टारगेट देखता है कि कार्थेज है, कार्थेज को उन्होंने हराया। कार्थेज को हराने के बाद जो उसका क्षेत्र था, सिसिली राज्य जो हो गया, जहां पे संसाधन भरपूर मात्रा में उपलब्ध थे, सिसिली हो गया, स्पेन हो गया, अफ्रीका हो गया, उस पर अधिकार किया। साथ साथ उन्होंने ये देखा कि भूमध्य सागर का क्षेत्र भी सिसिली कार्थेज के अंतर्गत ही आता था, तो उस पर अपना अधिकार करना करना शुरू किया। ठीक है, और कार्थेज के साथ साथ में मिस्र और बाकी जो क्षेत्र थे आसपास के, उन वहां पे अपनी राजनीतिक तौर पर अलग अलग तरह के गठबंधन या शरण में दिया गया, उसको संरक्षण प्रदान किया गया, जिसके बेसिस पे वो अपना ग्रो कर सके और अपने साम्राज्य की विस्तारवादी नीति को कायम कर सके। जैसे ही वो भूमध्य सागर का क्षेत्र अपने अंडर में लेते हैं, प्रत्यक्ष अप्रत्यक्ष रूप से अपने कब्जे में लेते हैं, उसके बाद जो उनकी विस्तार की नीति होती है कहीं ना कहीं थम जाती है, क्योंकि आगे का कोई स्वरूप वहां पे निश्चित नहीं रहता है। पर फिर भी उन्होंने धीरे धीरे टाइम के साथ में अपना विस्तार की नीति को आगे बढ़ाने का कोशिश किया। अगर आप स्पेन, ये जो रोम है, रोम का अगर शासकों की सूची देखोगे कि कौन कौन से शासक बने थे, यहाँ पे मैंने आपकी स्क्रीन पे पूरे शासकों की सूची लेकर आया हूँ, तो ये भी आप यहाँ पे स्टडी कर सकते हो, जिसमें अगस्टस सीजर करके सत्ताईस ईसा पूर्व से लेकर चौदहवीं ईसा पूर्व तक आते हैं। ठीक है, और इस तरह करके टोटल यहाँ पे नीरो हो गए आपके, ठीक है, तो ये पूरे यहाँ पे आते हैं आपके रोम के साम्राज्य के जो शासक थे, कौन कौन से शासक आए वो यहाँ पे पूरा मैंने यहाँ पे मेंशन कर रखा है, तो आप इसको पढ़ सकते हो। सबसे मेन जो यहाँ पे अगस्टस सीजर ही है, ठीक है, जिसके नाम पर पूरा रोम साम्राज्य चलता है। आज भी अगर आप इसको पढ़ोगे तो बहुत डिटेल में इनके बारे में जानकारी मिलेगी। ठीक है, अगस्टस सीजर हो गए, नीरो हो गए, ठीक है, नार्वो हो गया, टार्जन हो गया। तो ये जो ये जो वंश थे या फिर जो ये लोग थे, ये बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले किए रोमन सम, ये रोमन साम्राज्य को विकास करने में, ठीक है, रोमन साम्राज्य के विकास की नीति को आगे बढ़ाने में इनका बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल रहता है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे मैं अपना पार्ट वन खत्म करता हूँ। अगला पार्ट हम जस्ट जल्दी ही डालने वाले हैं, तो उसको जरूर देखिएगा जिससे आपको ये पॉइंट क्लियर हो। यहाँ पे एक चीज़ और बताना आपको बेहद ज़्यादा ज़रूरी है, जो MA History का जो सेमेस्टर वाइज वाला सिलेबस है, ठीक है, ये क्या है, एक दूसरे से इंटरलिंक बेस्ड चैप्टर है। आप UNIT 4 पढ़े, यूनिट फिफ्थ पढ़े, UNIT 6 जब तक आपको समझ में नहीं आएगा जब तक आपका 4 और फिफ्थ क्लियर नहीं होगा या आपने वीडियो नहीं देखा है। रीज़न क्या है कि जैसे अब यहाँ पे इतावली क्षेत्र आ रहा है, ठीक है, तो इतावली क्षेत्र था कहाँ पे, इसका रूल रेगुलेशन क्या था, यहाँ पे कैसे यहाँ पे इसमें आ रहा है, क्यों इसको शामिल किया जा रहा है, इसको जब तक आपको समझ में नहीं आएगा जब तक आपने UNIT 4 और फिफ्थ नहीं पढ़ा, क्योंकि वहाँ पे हमने इसका जिक्र किया था, ठीक है, समझ में आता है। तो मैं रिक्वेस्ट यही करूंगा कि जो भी चैप्टर आपको मैं वीडियो यहाँ पे दे रहा हूँ तो इससे पीछे के चैप्टर जरूर पढ़े जिससे आपको चीज़ें क्लियर हों। और अभी आपका कोई भी स्टडी मटेरियल मार्केट में अवेलेबल नहीं है जो सेमेस्टर वाले स्टूडेंट हैं, बस हम अपनी तरफ से ट्राई कर रहे हैं कि हम आपको अच्छी से अच्छी चीज़ें दें, आपको प्रोवाइड करें जिससे आपका सिलेबस क्लियर हो। दूसरी चीज़ यहाँ पे एक चीज़ और मैं बोलूँगा कि अगर किसी स्टूडेंट को नोट्स चाहिए, जैसे कि मैंने पीडीएफ जो बना रखी है आपकी स्क्रीन पे दिख रही है, अगर आपको इसका नोट्स चाहिए तो आप क्या कर सकते हो, डायरेक्टली हमारे जो ग्रुप है, जो ग्रुप में टेलीग्राम के ग्रुप में जाओगे वहाँ तो मिलेगा ही मिलेगा, साथ साथ में आपको करना है क्या, डिस्क्रिप्शन में The E Nub का ब्लॉग पोस्ट आपको दिख जाएगा, Google blog post, Google blog post पे भी जा सकते हो, वहाँ से डायरेक्टली जाके ले सकते हो। वहाँ पे सभी जो नोट्स हैं वो अपलोडेड हैं, तो वहाँ से डायरेक्टली आप ले सकते हो। और मोस्ट इंपॉर्टेंट सबसे रिक्वेस्ट यही रहेगा कि जो भी स्टूडेंट देख रहे हैं, अगर उनको किसी ना किसी तरह का बेनिफिट हो रहा है, यहाँ से कोई फ़ायदा हो रहा है, तो हमारे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें। दो चैनल हैं, नव इन्फॉर्मेशन जहाँ पे आपके सारे कॉलेज के अपडेट मिलते हैं, The E Nub जहाँ पे आपके जो भी सिलेबस है उसको मैं कवर करवाता हूँ। तो दोनों को सब्सक्राइब जरूर करें, दोनों से आपको बहुत बेनिफिट होने वाला है इन फ्यूचर। तो फ्रेंड्स यहाँ पे मैं वीडियो एंड करता हूँ। Thank you so much, bye bye, take care, all the best. अगर कोई क्वेश्चन हो, कोई डाउट हो तो आप कमेंट बॉक्स में रेज कर सकते हो, जहाँ पे मैं आपको डायरेक्टली आंसर दे दूंगा। तो यहाँ पे हम अपना वीडियो एंड करते हैं। Bye bye, take care, all the best.